प्लीस सब्सक्राइब आर चैनल लाइक, कामेंट और हिट थे बेल इकान वेलकम तो आर यूटूब एज केसन चैनल सिख्छाड़कडवी इस्टेंड टेंथ मैथेमेटिक्स चैनल नमबर एट इस यूर इंट्रोडक्शन तू ट्रिग्नोमेट्री इन डेट एक्सराइज 8.3 अभी तक जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता जाएगा जो चैनल पर नहीं हो वो भी सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्वेस्चन नमबर 7 आपका दिया गया है यहाँ पर एक्स्प्रेस साइन 67 डिग्री प्लस को 75 डिग्री इन का एंगल इसको लिख दो जो भी आपको दिया गया है ओके देन आप सबसे पहले इसको लिख दो जो भी आपको दिया गया है इस तरह से cos 75 degree sin 67 degree plus cos 75 degree अब ही आपको पता है यहाँ पे हम इसको एक formula लगा सकते हैं यह वाला cos क्या होता था 90 minus theta is equal to sin theta होता था या फिर sin 90 minus theta is equal to क्या होता था cos theta यह theta क्या होता था यह का angle होता था अब यहाँ पे देखो आपको किस में दिया गया है sin दिया है यह वाला sin theta दिया है आप इसको cos 90 minus theta में जब करोगे 90 में से subtract करोगे तो answer क्या आने वाला है यहाँ पे देखो 23 आएगा that means 0 to 45 degree के बीच में है अब यहाँ पे भी जब आप subtract करोगे तो क्या आएगा यहाँ पे जब आप इसको subtract कर दोगे 75 plus कि एक कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे 15 आएगा ओके 790 में से 75 को subtract करोगे तो क्या आएगा 75 ओ स्वरी 15 आएगा जो क्या है 0 to 45 degree के बीच में है ओके तो यह condition भी यहाँ पे follow हो जाएगी तो हम यही यह वाला formula इसमें apply करेंगे आपको जो भी करना है करो बट क्या लाना है एंगल 0 to 45 degree के बीच में लाना है तो हम देखो इसको किसमें change कर सकते हैं इस तरह लिख सकते हैं cos scientific है तो इसको हम cos में change करेंगे तो 90 minus क्या करना पड़ेगा हमें यह 67 degree लिखना पड़ेगा इस तरह से कर सकते हैं इसको plus cos 75 में दिया है तो आप इसको 90 minus करके लिखो गया हो जाएगा cos की जगा ही हो जाएगा आपका sin क्या हो जाएगा sin 90 minus जो भी एंगल दिया हो सेम होई देखो ठीटा की जगा हमने 75 लिख लिए cos ठीटा था यहां पर 75 आता अब यहां पर यह लिखना है तो यहां भी 75 लिखना पड़ेगा complete कैसे आया पता चल गया सभी को now cos 90 minus 67 तो क्या होगा देखो cos 90 minus 67 जब आप सब्ट्रेक करोगे इस तरह 90 में से 67 देखो 10 में से 7 जाएगा क्या आएगा यहां पर 3 यह 8 आया 8 में से 6 जाएगा क्या आएगा आपका 2 तो देखो 22 sorry 23 डिग्री आ गया cos 23 डिग्री and यहां से आए 75 को जब सब्ट्रेक करोगे तो अंसर आएगा 15 डिग्री ओके तो आप क्या लिख सकते हो यहां पर साइन 90 minus 75 आएगा आपका 15 डिग्री तो देखो आपने क्या किया हो गया हमारा और जो भी यहां पर condition दिया गया था हमने उसका follow किया 0 to 45 डिग्री के बीच में है यह जो इन के angles ठीके तो यहां पर आपका question number 7 complete होता है ठीके अब मिलते हैं next exercise में हम तब तक आप क्या करो चैनल को subscribe करो अपने सभी दोस्तों के साथ share कर दो वीडियो को चैनल को subscribe करके रखोगे तो आपको हर एक वीडियो का notification मिलता जाएगा and जो भी update होगा board का और या फिर कोई test होग कर दोगा हर एक वीडियो आपको यहां से मिलता जाएगा thank you very much like and say कर दो कर दो कर दो